नमस्कार बच्चों, मैं Sangita Bhalerao मैडम, कक्षा सातवीं बी और सी के बच्चों को गणित पढ़ाती हूँ। देखो बच्चों, पिछले वीडियो में हम लोगों ने भाग विधि से मसावी ज्ञात करना ये भाग का अध्ययन किया था। देखो, इसमें मैंने आपको किताब में जो दो गणित हल करवाए हैं, इसको भी स्पष्ट किया था, इसका भी स्पष्टीकरण दिया था। उसी के साथ साथ मैंने भाग विधि से मसावी ज्ञात करना और उसको संक्षिप्त रूप देना, तो इसका भी एक उदाहरण मैंने हल करके दिया था और दूसरे दो उदाहरण मैंने आपको अपने कापी में हल करने के लिए कहा गया था। देखो बच्चों, अभी ये होने के बाद हम लोग आगे की तरफ बढ़ने वाले हैं। देखो, आगे का जो भाग है वो है लघुत्तम सामान्य विभाजक यानी लसावी। देखो, तो जैसे मैं हमने मसावी ज्ञात किया था उसी तरह हम लोगों को यहाँ पर लसावी भी ज्ञात करना है। देखो, लसावी ज्ञात करने की भी दो विधियाँ बताई गई है। जैसे कि मसावी में हम लोगों ने यहाँ पर गुणनखंड विधि यानी क्षैतिज विधि देखी थी, यहाँ वैसे ही यहाँ पर भी क्षैतिज विधि से भी लसावी ज्ञात किया जाता है। और उसी तरह ये दूसरी ऊर्ध्वाधर विधि है, इस विधि से भी लसावी ज्ञात किया जाता है। देखो, ऊर्ध्वाधर विधि से और क्षैतिज विधि से ही विभाजक ज्ञात करने के बाद उसके बाद हम लोगों को लसावी जो है वो ज्ञात करना है। अभी देखो, लसावी ज्ञात करने के लिए मैंने यहाँ पर एक उदाहरण जो है वो अपने मन से मैंने यहाँ पर स्पष्ट किया है, तो वही उदाहरण का हम लोग अभी अध्ययन करेंगे। देखो, यहाँ पर लसावी ज्ञात करने के लिए यहाँ पर एक उदाहरण दिया है। देखो, लसावी मतलब लघुत्तम सामान्य विभाजक। अभी यहाँ पर मैंने पंद्रह और अठारह इन दोनों संख्याओं का लसावी ज्ञात करना है। इसके लिए देखो, पहले पंद्रह के विभाजक बनाए हैं। देखो, पंद्रह जो है इसको पाँच से भाग किया जा सकता है, इसलिए पाँच दिया पंद्रह और उसके बाद तीन भाग फैलाया है, तीन को तीन से ही भाग किया जाता है, इसलिए तीन एकम तीन। उसके बाद अठारह है, तीन को छः से भाग करने के बाद अठारह आता है, यानी तीन छक अठारह और यहाँ पर छः भागफल आया है। अभी छः को भी तीन से भाग कर सकते हैं, इसलिए तीन दूना छः, तो इसीलिए यहाँ पर भागफल दो आ गया। उसके बाद दो को दो से ही भाग कर सकते हैं, इसीलिए दो एक कम दो। तो इस तरह से दोनों के भी हम लोगों ने विभाजक बना लिए हैं। विभाजक बनाने के बाद उनको गुणनखंड के रूप में लिखना है। जैसे पंद्रह के विभाजक है पाँच गुना तीन और अठारह के विभाजक है तीन गुना तीन गुना दो। अभी इसमें से जैसे हम लोगों ने मसावी के लिए सामान्य विभाजक चुने थे, वैसे ही यहाँ पर सामान्य विभाजक चुनकर उनको गोल करना है। जैसे कि यहाँ पर मैंने देखो पंद्रह का तीन और अठारह का तीन, ये दोनों सामान्य विभाजक है, इसलिए इनको यहाँ पर लिख दिया है। उसके बाद अभी लसावी में एक बात और करनी पड़ती है कि जैसे मसावी में क्या होता था कि सामान्य विभाजक ढूंढने के बाद उसका गुना किया तो वो मसावी होता था, लेकिन लसावी में सामान्य विभाजक जो होते हैं उनको लेने के बाद जो बचे हुए असामान्य विभाजक होते हैं उनका भी, उनको भी, उनका भी गुना करना पड़ता है और इसीलिए यहाँ पर असामान्य विभाजक जो है तो उनका यहाँ पर गुना किया है। देखो, अभी असामान्य मतलब क्या, तो जो बचे हुए हैं वो सब विभाजक ले लेने के हैं। देखो, जैसे पंद्रह में पाँच बचा है और अठारह में तीन और दो बचा है, इसीलिए पाँच गुना तीन गुना दो, तो यहाँ पर उनका भी गुना किया करके लिया है। तो इसलिए पाँच तिया पंद्रह और पंद्रह दूना तीस, इसलिए असामान्य विभाजकों का गुना कितना आ गया है? तीस। अभी उसके बाद लसावी ढूँढने का है। तो लसावी ढूँढने के लिए लसावी का सूत्र होता है लसावी बराबर सामान्य विभाजक गुना असामान्य विभाजक, और इसीलिए सामान्य विभाजक जो है उसका गुना कितना आया है? तीन, इसलिए तीन लिखा है। और असामान्य विभाजक उनका गुना कितना आया है? तीस, इसलिए यहाँ पर भी तीन गुना तीस किया है। तो तीन गुना तीस करने के बाद उत्तर आता है तीस। इसका मतलब इन दोनों संख्याओं का पंद्रह और अठारह, इन दोनों संख्याओं का लसावी कितना आएगा? नब्बे। तो इस तरह से ये लसावी ज्ञात किया जाता है। मसावी के अलावा मसावी के बावजूद ये जो क्रिया होती है ये थोड़ी सी बड़ी क्रिया है, इसलिए हम लोगों को इसको थोड़ा ध्यानपूर्वक देखना है। अभी देखो इसके बाद हम लोग प्रश्न संग्रह का एक उदाहरण देखेंगे। प्रश्न संग्रह तेरह में देखो यहाँ पर प्रश्न पहले में लसावी ज्ञात करो ऐसा प्रश्न दिया है, तो उसमें पहला ही उदाहरण सिर्फ मैंने लिया है, बाकी के उदाहरण हम लोग अगले वीडियो में देखने वाले हैं। देखो पहला उदाहरण था छः, आठ और दस, इनका लसावी ज्ञात करना है। अभी देखो इसके लिए छः के मैंने विभाजक बनाने हैं। छः के विभाजक है दो तिया छः और तीन एकम तीन, तो इस तरह से विभाजक बने हैं आठ के, दो चौक आठ और दो दूना चार और दो एकम दो। उसके बाद दस के दो पाँचे दस और दो पाँच एकम पाँच, तो इस तरह से तीनों के विभाजक बना लिए हैं। अभी तीनों के विभाजक लिखने के बाद यहाँ पर जैसे हम लोग मसावी में लिखते थे वैसे लिख लेने के हैं। देखो जैसे छः के है दो गुना तीन, उसके बाद आठ के है दो गुना दो गुना दो और दस के है दो गुना पाँच। अभी इसमें सामान्य विभाजक जो है उनको ढूँढने का है। देखो अभी तीनों में सिर्फ दो यही एक सामान्य विभाजक है, इसलिए उसको यहाँ पर लिख दिया है। उसके बाद असामान्य विभाजक यानी जो बचे हुए विभाजक है अभी उनको गुणनखंड के रूप में लिखना है। तो बचे हुए कौन से है? तो तीन गुना दो गुना दो गुना पाँच, तो उसको यहाँ पर लिख लिया है तीन गुना दो गुना दो गुना पाँच। अभी इनका गुना करने का है तो तीन दुना छः, छः दुने बारह, बारह पचे साठ, तो यहाँ पर उत्तर आ गया है साठ। अभी लसावी में मैंने आपको बताया है कि सामान्य विभाजक और असामान्य विभाजक इनका गुना करना पड़ता है, इसलिए सामान्य विभाजक का गुना है दो और असामान्य विभाजक का गुणनफल है साठ, तो साठ दूना एक सौ बीस। इसका मतलब छः, आठ और दस इन तीनों संख्याओं का लसावी आया है एक सौ बीस। तो इस तरह से हम लोगों को ये लसावी जो है वो ज्ञात करना है। देखो यहाँ पर प्रश्न संग्रह तेरह में प्रश्न पहले में बहुत सारे गणित यहाँ पर दे दिए हैं, इसमें से मैंने सिर्फ एक ही गणित ले लिया है और बाकी के जो गणित है वो आप लोगों को हल करना है। आपको अगर नहीं आया तो अगले वीडियो में मैं फिर से इसमें से कुछ गणित जो है वो हल करके दिखाने वाली हूँ। आप लोगों को वीडियो देखकर वो गणित समझ लेने के है और बाद में हल करने का प्रयास करने का है। धन्यवाद।